Hello friends, I am Nisha Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। तो आज निशा की रसोई में मैदे से बनाने जा रहे हैं बिना बेक किए भी बहुत ही शानदार बिस्किट जो कि बिल्कुल करारे और क्रिस्पी होंगे। तो मैं आपको तोड़ के दिखा दूँ कितने क्रिस्पी हैं और ये कैसे टूट रहे हैं। देखिए हाथों से मसलने पे ये हाथों में मसल जा रहे हैं और एकदम बारीक हो जा रहे हैं। इस तरह से ये क्रिस्पी बने हैं। तो इसे फ्रेंड्स चलिए बनाते हैं। आप सफ़र में ले जाइए, महीनों तक इसे स्टोर करके खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स वीडियो बनाई तो वो वीडियो पूरी आगे की रिकॉर्ड नहीं हो पाई। तो मैं कैसे इसमें चीज़ें यूज़ की हूँ वो मैं आपको बता दूँ। सिंपल से यहाँ पर बस मैदा लिया है चाल कर आधा किलो आधा किलो मैदा है ये। और उसमें मैंने आधा कटोरी पानी लिया, एक कटोरी मैंने चीनी लिया, उसे आपस में घोल लिया है नॉर्मल पानी में, गरम वरम कुछ नहीं किया है, नॉर्मल पानी में उसे घोल लिया है। घोलने के बाद फिर उसके बाद मैंने इसमें मोयन डाला है। मोयन इतना लेना चाहिए, डालना है जैसे समोसे का मोयन होता है, मतलब हाथ बंध जाए, मुट्ठी मतलब इस तरह हो कि मुट्ठी बन जाए, अच्छे से मोयन कर लेना है। और फिर उसके बाद उसी पानी से, जो चीनी वाला पानी है उसी से ही आटे को गूँथ लेना है। गूँथने के बाद पंद्रह बीस मिनट के लिए इसे ढक कर रख देंगे और उसके बाद ये बनाएंगे। तो ये देखिए पुस्ता दाना है, पुस्ता दाने से इसको हम ऊपर लगाएंगे, तो इसलिए हमने पुस्ता दाना लिया है और जो कि खाने में भी अच्छा लगता है, देखने में भी अच्छा लगता है। तो इस तरह से ये सॉफ्ट डो होता है तो बिलता नहीं है सही से, तो थोड़ा सा इसे हाथ से ही फैला लीजिएगा, हल्का हल्का बेल लीजिएगा बिल्कुल हल्के हाथ से। और मैंने यहाँ पे गिलास से कटा काटा है, तो आप यहाँ पर किसी भी ढक्कन से या कुकीज़ कटर को आता है उससे भी आप कट कर सकते हैं। तो इस तरह से ईज़िली कट जाता है और बहुत ही सॉफ्ट बनता है। तो और ये इतने क्रिस्पी रहेंगे कि आप महीनों तक ना ये कड़े होंगे कि ऐसा नहीं है कि मैदे के हैं तो कुछ दिन बाद एकदम टाइट हो जाएंगे। बस ध्यान रखिएगा जिस तरह से मैंने बताया उस तरह से आप यूज़ करेंगे तो बिल्कुल भी टाइट नहीं होंगे। और पुस्ता दाना इस तरह से ऊपर लगा देंगे और इसको अच्छे से ऐसे ऐसे थप्पी दे देंगे जिससे कि ये इसमें सेट हो जाएंगे। ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है और लो फ्लेम पे ही इसे हमें फ्राई करना है। तो पहले तेल रख दिया है रिफाइंड ऑयल गर्म होने के लिए। आप इसे सफ़र में भी ले जा सकते हैं, जैसे कि ये मैंने बनाया है ट्रैवल के लिए। तो ट्रैवल में आप कई दिन तक बाहर का खाना खाते खाते हुए इंसान बोर हो जाता है, हर चीज़ रोज़ रोज़ क्या खाए बाहर का, बाहर की बिस्किट नमकीन या खाना, तो आप इसे बना कर रखिए साथ में। ट्रैवल में बहुत ही कामदार होता है और बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और टेस्टी होता है। तो इस तरह से घर की बनाई हुई चीज़ आप ट्रैवल ट्रैवल में ले जाएंगे ना तो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। एक तो पैसे की बचत होती है और जो कि शुद्ध घर पे आपको बनी हुई चीज़ें मिल जाती हैं। जब भी आपको कुछ हल्की फुल्की भूख लगती है।
निकालिए और खाइए, बहुत ही टेस्टी है, बच्चे बड़े हर कोई पसंद करता है। तो इस तरह से देखिए हाथों से लोइयों को फैला लेंगे, हल्का हल्का इस पर बेल लेंगे बेलन से, क्योंकि ये बेलेंगे क्योंकि मोयन इसे अच्छे से किया जाता है कि कई मही मतलब महीनों तक आप इसे रखोगे ना तो बिल्कुल क्रिस्पी बना रहेगा, ये ख़राब नहीं होगा। तो हल्के हाथ से इस तरह से कर देना है कि ये फैल जाए।
और बहुत ही आराम से इसे उठाना है इस तरह से और इसको इस तरह से कर लेना है। आप ट्रैवल के लिए कई दिनों तक बाहर अगर रह रहे हैं तो इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। तो मैं ये सफ़र के लिए बना रही हूँ, इसी जल्दबाजी में आगे की वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाई। मुझे लगा कि मैंने स्टार्ट कर दिया है मगर वो ऑन नहीं हुआ था, तो मैंने उस हिसाब से आपको बता दिया है। आधा कटोरी पानी में आए एक कटोरी चीनी को घोल कर और मोयन कर लेना है मैदे को अच्छे से। आधा कटोरी इसमें मैंने ऑयल लगाया था, मतलब मोयन इतना करना है ना कि हाथ बंध जाए, हाथों से मसल मसल के मोयन करना है। और मुट्ठी जब आप आटे को बांधे ना तो हाथ में बंधने लगे, इतना मोयन करना है। मोयन अच्छे से करना है तभी हमारे बिस्किट जो है क्रिस्पी बने रहेंगे और कई दिन तक अच्छे और टेस्टी बने रहेंगे, टाइट नहीं होंगे और ना ही ख़राब होंगे। तो यहाँ पे देखिए आप किसी भी ढक्कन या फिर कुकीज़ कटर से कट कर सकते हैं। मैंने छोटी ग्लास से कट किया है, देखने में एक बराबर शेप रहेंगे और अच्छे लगेंगे। और थोड़ा थिक ही रखना है, मतलब बिल्कुल पतला पूड़ी जैसा नहीं करना है। यहाँ पे थोड़ा सा थिक रहेगा और ये थोड़े से और जब बन जाएंगे ना, मतलब तले जाएंगे तो थोड़े से और थिक हो जाते हैं, मतलब ये फूल जाते हैं। तो बहुत टेस्टी ये बिस्किट लगते हैं और ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। आप तारीफ़ ही करोगे, ये इतने स्वादिष्ट बिस्किट बनते हैं और जिसे देंगे वो भी आपकी तारीफ़ करेगा। तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इस तरह से पुस्ता दाना लगा लेंगे, आप तिल भी लगा सकते हैं और पुस्ता दाना भी लगा सकते हैं या इसके बगैर भी बना सकते हैं। तो इस तरह से दे देंगे जिससे कि ये सेट हो जाएंगे और प्लेट में रख लेंगे। चलिए ऑयल गर्म होने के लिए तो मैंने रख दिया है, ऑयल गर्म हो जाता है तो इसे फ्राई कर लेते हैं। इसी तरह फटाफट बनाएंगे और फ्राई करेंगे। यहाँ पे देखिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब एक एक पीसेस उसमें इस तरह से उठा के डाल लेंगे और बहुत केयरफुल होके, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। और लो फ्लेम पे इसे कुछ सेकंड्स के लिए, मतलब एक दो मिनट के लिए आप इसे बिल्कुल भी हिलाइएगा मत, इसे पकने दीजिएगा। दो मिनट लो फ्लेम पे, फिर थोड़ा सा मीडियम पे कर दीजिएगा और बहुत ही जल्दी ये बहुत ही टेस्टी से बिस्किट तैयार हो जाते हैं। तो जितने कढ़ाई में आए उतने ही डालिएगा। तो ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। तो हल्का सा टर्न कर देंगे जिससे कि नीचे अगर तली में ये चिपक रहे हों तो निकल जाए, वैसे तली में चिपकते नहीं हैं। एक साइड से पहले गोल्डन ब्राउन होने देते हैं, फिर इसको पलट लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसको हम पलट लेंगे और यहाँ पर इसे हम निकाल भी लेंगे। अलट पलट के इसे सेक लेना है। दो से तीन मिनट बाद ही इसे पलटिएगा। और ये देखिए कितने शानदार बिस्किट दिख रहे हैं ना, बहुत ही टेस्टी बने थे और इतने टेस्टी थे कि बच्चे मांग मांग कर खा रहे थे। ये इतने टेस्टी बिस्किट बनकर रेडी हुए थे।
तो यहाँ पे ऑयल जो है वो निकाल लीजिए, आप टिश्यू पेपर पे भी रख दीजिएगा, जिससे जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा उसमें निकल जाएगा। और इसी तरह के हम बना के सारी टिक्कियाँ तैयार करेंगे। तो चलिए दूसरा बैच भी हम इसी तरह से फ्राई करेंगे। तो इसी तरह से हम डाल देते हैं। बस आँच का ध्यान दीजिएगा, आँच यहाँ पे लो ही रहेगा और यहाँ पर इसको छः सात मिनट लग जाएंगे पूरी तरह से अच्छे से सेकने में, क्योंकि लो फ्लेम पे ये सेकना है। हाई फ्लेम पे बाहर से तो ये ब्राउन हो जाएंगे, अंदर से ये कच्चे रहेंगे और क्रिस्पी नहीं बनेंगे इतने। अगर बिल्कुल क्रिस्पी रखना है, महीनों तक इसे चलाना है तो इस तरह से ही बनाइएगा और ये बहुत ही crispy biscuit बनकर रेडी होंगे। फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर मेरी वीडियो को शेयर किया कीजिए। तो ये देखिए सारे बिस्किट बनकर रेडी हो गए हैं और कितने टेस्टी बने हैं कि मैं बता नहीं सकती। और एक आपको और मैं तोड़ के दिखाऊंगी इस तरह से। आप अंदर देखिए उसके गोल्डन ब्राउन जैसी लेयर है और इसको हाथ से इस तरह से हम मीसेंगे ना तो ये मसल जाएगा बिल्कुल। देखिए जैसे बिस्किट बेकरी के आते हैं, हाथ से हम जब मसलते हैं तो बिल्कुल इस तरह से मिस जाते हैं। तो बस वैसे ही बिस्किट बनकर रेडी हुए हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ नई रेसिपी में। Thanks for watching this video.